हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम है गोपाल और आप देख रहे हैं डेली एंसियार का नमबर वन लैप्टॉप सर्विस सेंटर जिसका नाम है सुदस कंप्रिकर्स आप देखोगे हमारे पास एक लैप्टॉप है टच स्क्रिन में लैप्टॉप होता है और जो आप इसकी हालत देख रहे हो फिलाल तो बहुत ही ज्यादा डेमेज है आपने देखा कि इस रूमें इस्क्रिन भी आ रही थी बट अभी क्या है कि अगर जो आप देखोगे तो य पूरा का पूरा ब्रेक हो चुका है बुरी तरह से और इस कंडिशन में कोई भी यूजर इसको यूजर नहीं कर सकते हमारी आप से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारी चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें क्योंकि इस तरह के हम आपके लिए बनाते रहते हैं और अगर आपके लैपटोब में भी इस तरह की समस्या आ रही है तो आप हमें अपने लैपटोब की वीडियो बनाकर इंस्टाग्राम पर भेजें हम आपको जितना संभव हो सकेगा उसका सोलुसन बताएंगे और आप हमें कमेंट भी कर सक करते हैं हम आपको उसका रिपलाई करेंगे जिससे की आपकी समस्या का समधान हो सकते हैं यह आप सीसर देख रहे हो पूरा का पूरा बुरी तरह से ब्रेक हुआ है तो मैं यह कहना चाहरा हूं कि अगर जो आप अपने लैपटोब को यूज करते हो और मिस सेंडलिंग करते हो तो आपके लैपटोब के साथ भी ऐसा हो सकता है अभी देखो लैपटोब तो चल रहा है लेकिन आप इसे यूज नहीं कर सकते हो मतलब इस डैमेज में आप इसको घर में भी नहीं रखना चाहोगे जैसे इसकी आलत हो गई है मेरे ख्याल से कस्टमर ने मिस हैंडल किया ह या फिर किसी बच्चे ने इसको पकड़के खेश दिया जिसके कारण यह तूटा है तो फिलाल तो यह हमारे पास रिपेरिंग के लिए आया है थोड़े दिर पहले और इसे रिपेर करके हम कश्टमर को वापिस करेंगे बट फिलाल मैं इसलिए यह वीडियो बना रहा था ताकि आप लोग ऐसे जो टूट वाले लैपटोप होते हैं उनके साथ प्रिकोर्शन ले करके चले ताकि आपका नुकसान ना फिलाल देखो लैपटोप प्रोपर काम कर रहा है लेकिन जो टूट गया जिसके कारण आप इसे यूज नहीं कर सकते तो आप भी अगर जो कोई लेन्डवों का या डेल का कोई ऐसा लैपटोप जो फुली टच में जिसे आप यूज करते हो अपने घर में तो आपको अगर जो ऐसे कोई प्रोब्लम आ जाती है बाइचांस या फिर अंचाय में तो आप ऐसे प्रोब्लम के लिए आप सूरेज कम्पूर को कॉल कर सकते हो इस प्रकारे के साथ और प prepared करते हैं और अगर मेरी जानकारी आप ऑची लगते हैं तो अप वीडियो को लाइक कीजिए और ऑप अपने दोस्तों में अपने घरों में हो कर सकते हैं और सब्सक्राइब करें तो हमारे लिए थोड़ा सा फायदेवाली बात हो जाती है आपको कोई नुक्सान नहीं जाता तो अगर जो आप ऐसा कुछ कर रहे हैं अपने लैप्टोप में तो आप सूरिज कंपूरिटर को पंटेक्ट कर सकते हैं दन्यवाद